नमस्कार, संवाद फोन लाइव कार्यक्रम में आपका बहुत बहुत स्वागत है। हम सब चाहते हैं, चाहे वो हम पढ़े लिखे हों या अनपढ़ हों, हम खेत में काम करते हैं या कहीं भी काम करते हैं, हम सब चाहते हैं रोजगार लेना। रोजगार लेने के बाद हमारी कुछ जो सेवा शर्तें होती हैं वो उसके अनुपालन के लिए, उसको ठीक ढंग से रखने के लिए हमारे राज्य में एक विभाग है, श्रम संसाधन विभाग। आज हम इसी विभाग के बारे में जानेंगे और इस विभाग की क्या योजनाएं हैं रोजगार संबंधी, उसके बारे में विस्तार से जानेंगे। और इस विषय पे जानकारी देने के लिए हमारे साथ हैं वरिष्ठ आईएएस अधिकारी और श्रम संसाधन विभाग के प्रधान सचिव दीपक कुमार सिंह जी। दीपक कुमार सिंह जी बिहार कौशल विकास मिशन के सीईओ भी हैं। दीपक जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
इससे पहले कि इस विषय पर हमारी बातचीत शुरू हो और कुछ दर्शक भी आपसे बात करेंगे, उनसे पहले हम मुखातिब होते हैं। अगर आपके मन में कोई सवाल हो तो आप हमें तुरंत फोन कर सकते हैं। हमारा नंबर है one eight double zero three four five six one seven one. One eight double zero three four five six one seven one पर आप सीधे सवाल कर सकते हैं कि आखिर युवाओं के लिए, आखिर जो स्किल्ड लोग हैं उनके लिए और बाकी जो पढ़कर अभी आ रहे हैं उनके लिए क्या रोजगार की संभावना है, कहां कहां रोजगार मेला लगने वाला है, तुरंत इस बारे में विस्तार से दीपक जी से जानेंगे। दीपक जी, इससे पहले कि हमारे दर्शकों का फोन आए आपसे, हम ये जानना चाहते हैं कि ये जो विभाग है, आपका विभाग है श्रम संसाधन विभाग, कैसे लोगों को रोजगार मुहैया कराता है, किस तरह से उनकी उनकी जो मदद करने की सरकार की जो योजना होती है उसकी मदद मिलती है उनको।
श्रम संसाधन विभाग का एक निदेशालय है, नियोजन निदेशालय, जो रोजगार मुहैया कराने की दिशा में काम करता है।
जी।
और इसमें हम सबसे पहले तो ये करते हैं कि एक नेशनल कैरियर सर्विस एक पोर्टल है जिस पे जो लोग भी बेरोजगार हैं वो अपना ऑनलाइन निबंधन करा सकते हैं।
जी।
और हम समय समय पर आ, हर जिला स्तर पे और प्रमंडल मुख्यालय स्तर पे हम रोजगार मेलों का आयोजन करते हैं। हर साल कम से कम हर जिले में एक बार हमारे रोजगार मेले का आयोजन होता है। और इसके अलावा जो भी प्रमंडल मुख्यालय हैं हमारे नौ, इन प्रमंडल मुख्यालयों में भी हम एक बड़े स्तर पर रोजगार मेला का आयोजन करते हैं।
करते हैं। सबसे पहले तो ये बता दीजिए कि अभी फिलहाल कहीं मेला लगाने वाले हैं आप या लग चुका है?
या अभी आ, कल से ही हमारा 14 दिसंबर से 16 दिसंबर तक भागलपुर में हमारा एक बड़े स्तर पर रोजगार मेले का आयोजन हो रहा है। जो इस प्रमंडल मुख्यालय में जब हम रोजगार मेला करते हैं तो हम उसे भारत सरकार के उद्यमिता एवं कौशल विकास मंत्रालय के साथ मिलकर करते हैं बड़े पैमाने पर, जिसमें न केवल रोजगार बल्कि उसके साथ साथ अप्रेंटिसशिप के लिए भी हायर करने के लिए कंपनियां आती हैं।
जी।
और इसके अलावा हम युवाओं की काउंसलिंग भी करते हैं, उन्हें विभिन्न स्किल डेवलपमेंट की जो योजनाएं हैं उनके बारे में भी बताते हैं। ये सभी कार्यक्रम और बैंक के माध्यम से जो स्वरोजगार करना चाहते हैं तो उन्हें बैंक के माध्यम से क्या सुविधा मिल सकती है, ये भी बैंक के स्टॉल के माध्यम से उन्हें बताया जाता है। तो कल ही चौदह तारीख से हमारा भागलपुर में शुरू हो रहा है, तो जो भी हमारे युवा हैं जो रोजगार की तलाश में हैं, खास तौर पे 18 से 35 वर्ष के आयु वर्ग के लोग, वो इस रोजगार मेले में आ सकते हैं।
रोजगार मेले में कौन कौन लोग आ सकते हैं, चाहे वो कितना पढ़े हों या ऐसे कोई है, शर्त है कि भाई इस डिग्री वाले हों? या
सामान्य तौर पे रोजगार मेले में जो हायरिंग होती है उसमें कक्षा दसवीं पास और उससे ऊपर के जो लोग होते हैं उनकी हायरिंग होती है। बहुत सारे ऐसी नौकरियां होती हैं जिसके लिए केवल कक्षा दस पास करना या कक्षा बारह पास करने की ही अनिवार्यता होती है।
जी
और इसके अलावा जो भी टेक्निकल कोर्स कर रहे हैं जैसे आईटीआई का, पॉलिटेक्निक और इंजीनियरिंग, उनके लिए भी जॉब अपॉर्चुनिटीज़ इस मेले में रहती हैं। और अप्रेंटिसशिप की खास करके जैसे है, अभी हमारा कल से भागलपुर में जो शुरू हो रहा है उसमें अप्रेंटिसशिप के लिए भी हमारे पास कम से कम पच्चीस सौ ओपनिंग्स हैं। और ये मुख्य तौर पे जो आईटीआई किए हुए हैं, वेटर, वेल्डर, फिटर, मैकेनिक इसमें, और इसके अलावा जो डिप्लोमा है मैकेनिकल इंजीनियरिंग में उनके लिए, और इंजीनियरिंग की डिग्री होल्डर, ये सभी लोग इसमें आ सकते हैं।
आ सकते हैं। दीपक जी, एक जो महत्वपूर्ण बात है कि जो स्किल्ड है उनको तो रोजगार, उनकी संभावनाएं ज़्यादा रहती है, उनको रोजगार मिल जाता है। जो अनस्किल्ड है उनके लिए क्या संभावना है, विभाग कैसे उनकी मदद करता है?
जो अनस्किल्ड हैं, एक तो हम लोग सबसे पहले स्किल डेवलपमेंट की योजनाएं भी लेबर डिपार्टमेंट का जो एक दूसरा विंग है बिहार कौशल विकास मिशन, उसके माध्यम से हम कौशल विकास की बहुत सारी योजनाएं चलाते हैं। एक मुख्य प्रोग्राम हमारा कुशल युवा कार्यक्रम है, जिसके तहत अभी तक हम बिहार में पिछले दो सालों में लगभग चार लाख युवाओं को प्रशिक्षित कर चुके हैं। इस कार्यक्रम का मूल उद्देश्य है उन्हें कंप्यूटर का संवाद कौशल और व्यवहार कौशल की जानकारी देना, ताकि वो कभी भी किसी भी रोजगार में जाएं या स्वरोजगार में जाएं तो उसका फायदा उन्हें मिल सके। इसके अलावा विभिन्न क्षेत्रों की डोमेन स्किलिंग की जो योजनाएं हैं, हेल्थ सेक्टर में हो, ऑटोमोबाइल सेक्टर में हो, रिटेल सेक्टर में हो, बैंकिंग सेक्टर में हो, इन क्षेत्रों की योजनाएं भी हमारे यहाँ चलती रहती हैं। ये हमारा एक केवाईपी लर्नर ऐप है, उस लर्नर ऐप को कोई भी डाउनलोड करके उसमें स्किल मित्र है एक टैब, उस स्किल मित्र के माध्यम से वे अपने नज़दीकी केंद्र का भी पता लगा सकते हैं इसमें और वहाँ जाकर एडमिशन ले सकते हैं। और बहुत सारे ऐसे रोजगार होते हैं इन रोजगार मेला में जिसके लिए किसी विशिष्ट कौशल की आवश्यकता नहीं होती है, जैसे हाउसकीपिंग के हैं, रिटेल के हैं, ये सभी में केवल दसवीं या बारहवीं पास हैं तो वो रोजगार की तलाश में आ सकते हैं।
नहीं होती जी, ये जो स्किल डेवलपमेंट की बात आप करते हैं, वो कहाँ, कैसे, किस तरह से लोग उनसे जुड़ें और किस किस तरह की स्किल डेवलपमेंट वो करा सकते हैं अपनी?
जैसे कि हमने पहले बताया कि एक कुशल युवा कार्यक्रम है। ये कार्यक्रम उन सभी लोगों के लिए है, युवाओं के लिए जो कम से कम दसवीं पास हों और 15 से 28 वर्ष के बीच में जिनकी उम्र हो, ये उनके लिए है।
जी।
इसके केंद्र हमारे प्रत्येक प्रखंड में है और हर प्रखंड में कम से कम एक केंद्र जरूर है राज्य के सभी 534 प्रखंड में।
अच्छा,
वहाँ पर वो सबसे पहले उन्हें डीआरसीसी में अपना ऑनलाइन नामांकन कराना होता है, जो district registration cum counselling centre है और जिला स्तर पे, और उसके बाद वो किसी भी केंद्र पर अपने नज़दीकी केंद्र पर जाकर एडमिशन ले सकते हैं और इस कोर्स को कर सकते हैं। इसके अलावा जो बाकी कोर्स हैं इसको विभिन्न विभाग हमारे चलाते हैं, जैसे कि एस सी एस टी विभाग है, बी सी ओ बी सी विभाग है, माइनॉरिटी वेलफेयर है, आईटी डिपार्टमेंट है, हेल्थ डिपार्टमेंट है, विमेन डेवलपमेंट कॉरपोरेशन है। इस तरह के लगभग पंद्रह विभाग हैं जो अपने अपने उनके जो सेगमेंट हैं उनके लिए ये कार्यक्रम चलाते हैं। तो आप जैसा हमने बताया कि वे अपने नज़दीकी केंद्र का पता करके उस स्किल मित्र के माध्यम से जो के वाई पी लर्नर ऐप में है, के वाई पी लर्नर ऐप आप सीधा गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करके उसमें स्किल मित्र में अपने नज़दीकी केंद्र को ढूंढ सकते हैं और वहां जाकर आप एडमिशन ले सकते हैं।
ले सकते हैं। मुझे लगता है कि हमारे दर्शक अभी देख रहे हैं, खासकर युवा जो रोजगार की तलाश में है, वो ब्लॉक में जाके, प्रखंड में जाके पता कर सकते हैं, जिलाधिकारी कार्यालय में पता कर सकते हैं और किस तरह से रोजगार की संभावना है, कैसे अपना स्किल डेवलपमेंट कर सकते हैं, ये जानकारी उन्हें मिल जाएगी। जैसा कि बता रहे हैं, रोजगार मित्र ऐप पर भी वो डाउनलोड करके ऐप को अब उससे भी बहुत सारी जानकारी ले सकते हैं। इससे पहले कि हम और भी सवाल करें, अपने दर्शकों को बताना चाहते हैं कि यदि आपके मन में कोई सवाल हो तो आप हमें तुरंत फ़ोन कर सकते हैं। इस वक्त श्रम संसाधन विभाग के प्रधान सचिव दीपक कुमार सिंह जी हैं और वो सीधे आपके सवालों का जवाब देने के लिए यहाँ बैठे हैं। तो फ़ोन नंबर एक बार फिर से आप लिख लें, one eight double zero three four five six one seven one, इस नंबर पे आप डायल कर सकते हैं। दीपक जी, ये तो हुई जो आपका विभाग रोजगार के अवसर दे रहा है, लोगों को स्किल डेवलप कर रहा है, लेकिन जो नियोजित लोग हैं उनकी जो सेवा शर्तें हैं उनको सही ढंग से इम्प्लीमेशन हो रहा है नहीं हो रहा है, इम्प्लीमेंट कर रहे हैं नहीं जो नियोक्ता हैं, इसके लिए सुरक्षा के लिए श्रम संसाधन विभाग ने क्या व्यवस्था कर रखी है?
जी।
अगर उनको कोई दिक्कत होती है तो कहाँ जाए?
हाँ, इसके लिए हमारा जो श्रम पक्ष है हमारे विभाग का, जिसके जिसमें लेबर कमिश्नर होते हैं, फिर उसके नीचे डिप्टी लेबर कमिश्नर होते हैं प्रमंडल स्तर पे, जिला स्तर पे एएलसी होते हैं और लेबर सुपरिंटेंडेंट या श्रम अधीक्षक होते हैं और प्रखंड स्तर पे हमारे श्रम प्रवर्तन पदाधिकारी होते हैं।
जी। जी।
ये सभी लोग देखते हैं। तो अगर किसी को भी अपने नियोक्ता से किसी तरह की परेशानी हो, उसकी सेवा शर्तों के बारे में, वेतन नहीं मिलने का या उसके अलावा किसी को नौकरी से निकाल देने का अचानक, बिना किसी कारण के, तो इस तरह की चीज़ों में वे उनके यहाँ अपना कंप्लेन दाखिल कर सकते हैं। वहाँ से पहले ये प्रयास किया जाता है कि नियोक्ता को भी बुलाकर और एक आपसी समझौते के तहत करा दिया जाए, और अगर नहीं ये मामला सुलझता है तब हम उसे लेबर कोर्ट में रेफर कर देते हैं।
जी जी। तो ये जिला स्तर पर व्यवस्था है या फिर सीधे आपके पटना में आकर बात
नहीं, ये जिला स्तर पे ये व्यवस्था है। अपने अपने जिले के जो श्रम अधीक्षक कार्यालय हैं वहाँ पर जाके वे इस आशय का कंप्लेन दायर कर सकते हैं। कई बार बहुत लोग सीधे हमसे संपर्क करते हैं, जब हमसे वो सीधे संपर्क करते हैं तो हम उनकी जो शिकायतें हैं वो संबंधित जिलों को भेज देते हैं, जो उस पर आगे की कार्रवाई करते हैं।
भेज देते हैं? जो सरकारी विभाग है उनमें दिक्कत नहीं है, लेकिन जो प्राइवेट सेक्टर है उसमें कई बार ये शिकायत आती है कि वो कम संख्या दर्शाकर अपने जो उनके काम करने वाले लोग हैं उनकी संख्या कम करके कहीं ना कहीं श्रम संसाधन विभाग के जो कानून है, मापदंड है, अधिनियम है, उनसे बचते हैं और वो लाभ जो मिलना चाहिए उन्हें, जो काम करने वाले हैं उनको नहीं देते।
जी, इस तरह की शिकायतें जब आती हैं और ख़ासतौर पे ये जो शिकायतें आती हैं इसमें भारत सरकार के भी जो विभाग हैं जैसे ईएसआई और ईपीएफ हैं, ख़ासतौर पे उनका भी रोल होता है, क्योंकि एक मिनिमम संख्या के ऊपर अगर उसमें कर्मी काम करते हैं तो उनके ऊपर ईएसआई और ईपीएफ की योजनाएं लागू होती हैं।
जी।
तो अगर कहीं इस तरह की शिकायतें मिलती है तो हम ईएसआई और ईपीएफ विभाग को हम उन्हें रेफर कर देते हैं और फिर वो जाके इसकी जांच करते हैं और इस पर आगे कार्रवाई करते
करते हैं जी। दीपक जी, हमारी बातचीत जारी रही, लेकिन एक दर्शक जुड़े हैं, वो आपसे सवाल करना चाहते हैं, पहले उनका सवाल ले लेते हैं। हेलो जी, बहुत स्वागत है आपका।
हेलो। हाँ हेलो।
हाँ, कहाँ से बोल रहे हैं, अपना नाम बताएं और सवाल करें।
हाँ सर, मधुबनी बैद्यनाथ यादव बोल रहा हूँ।
जी, बहुत स्वागत है आपका, अपना सवाल करें।
सर मैं एक टेक्निकल स्टूडेंट हूँ, टू थाउजेंड सेवेंटीन में बीई पास आउट हूँ।
जी जी,
अभी मैं गुजरात के कंपनी में जॉब कर रहा हूँ, बट क्या अगर अपने यहाँ जॉब कुछ ऐसा हो अपॉर्चुनिटी तो सर इसके लिए क्या?
सवाल जरा फिर दोहराएं।
सर मैं एक टेक्निकल स्टूडेंट हूँ, बी टू थाउजेंड सेवेंटी में पास आउट हूँ।
जी। हम्म,
गुजरात की एक कंपनी में अभी जॉब कर रहा हूँ।
ठीक है।
सर अपन बिहार में अगर कोई ऐसी टेक्निकल जॉब हो जो करना चाहे अपन, तो उसके लिए कोई अपॉर्चुनिटी है क्या?
अच्छा जी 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 जी, धन्यवाद। ये बैजनाथ यादव जी हैं मधुबनी से। ये कह रहे हैं मैं मतलब टेक्निकल स्किल्ड हूँ और जॉब करता हूँ गुजरात में, मैं बिहार अगर शिफ्ट करना चाहूँ तो मुझे क्या करना चाहिए?
हैं। जैसा कि मैंने बताया आपको कि हमारे यहाँ जो रोज़गार मेला होता है उस रोज़गार मेला में जो टेक्निकल डिग्री होल्डर्स हैं उनके लिए भी, जैसा मैंने अभी बताया कि सीधे नौकरियों का भी ऑफर रहता है और इसके अलावा अप्रेंटिस के रूप में भी आप हायर करने के लिए ऑफर रहता है। जैसे अभी कल मैंने बताया, कल से भागलपुर में ये मेला शुरू है जो कि तीन दिनों तक चलेगा। भागलपुर में जयप्रकाश उद्यान, जिसे सैंडिस कंपाउंड भी बोलते हैं, वहाँ पे। तो इस तरह के रोजगार मेले के कार्यक्रम हमारे श्रम संसाधन विभाग की वेबसाइट पर रहते हैं और जब भी ये कार्यक्रम होते हैं तब आप उनमें आ सकते हैं और उन कार्यक्रमों में आप जो अपने लायक जो कंपनियां हैं, जो रोजगार हैं, उनके लिए अप्लाई कर सकते हैं।
तो मुझे लगता है कि बैजनाथ जी आप समझ गए होंगे, हालांकि मधुबनी में आप हैं, ये भागलपुर में मेला लग रहा है कल से, लेकिन फिर भी आप जैसा कह रहे हैं ऐप पे ढूंढ लें, देख लें कहाँ पर कब आपके इलाके में, दरभंगा में, मधुबनी में, आसपास में कहाँ मेला लग रहा है। प्रखंड स्तर पर भी लगता है, जिला स्तर पर भी लगता है। तो आप वहाँ जाकर आप देख लें कि मेरे लायक कौन से जिला स्तर पर भी, हाँ, तो आप देख लें कि मेरे लायक कौन सी कौन सी कंपनी है और कहाँ हम एडजस्ट कर सकते हैं।
जिला स्तर पे और प्रमंडल स्तर पे।
वो आपको ऑफर करेंगे आपकी स्किल के आधार पर, और आप मुझे लगता है कि बिहार आ सकते हैं। धन्यवाद। दीपक जी, जब हम लोग बात कर रहे थे, ये तो संगठित क्षेत्र के कुछ जो लेबर हैं उनको दिक्कत नहीं होती, असंगठित क्षेत्र के लोगों को आइडेंटिफाई कैसे करते हैं, कैसे उनकी सेवा शर्तें उनको आप प्रश्रय देते हैं?
असंगठित क्षेत्र के लिए हम लोग सबसे पहले तो ये करते हैं कि न्यूनतम वेतन का निर्धारण राज्य सरकार के द्वारा किया जाता है।
जी।
हर छः महीने पे हम इसे रिवाइज करते हैं, जो इंडेक्स होती है उसके आधार पे, और उसके आधार पे हम ये कोशिश करते हैं कि कम से कम हर आदमी को वो मिनिमम वेजेज जरूर मिले। और इसके अलावा जो असंगठित क्षेत्र के लोग हैं उन्हें उनके दुर्घटना में अगर कोई होता है तो उसके लिए भी हमारी योजनाएं हैं जिसे हम दुर्घटना में उनका उनको हम लाभ देते हैं। और ख़ास तौर पे निर्माण कार्य से जो जुड़े हुए जो लोग हैं, वे जो हमारा कंस्ट्रक्शन वर्कर वेलफेयर बोर्ड है उसमें अगर वो अपना रजिस्ट्रेशन करा लेते हैं तो उस रजिस्ट्रेशन के बाद उन्हें कई तरह के लाभ मिलते हैं, जैसे सामान्य मृत्यु पर भी, आ, किसी तरह से दुर्घटना में मृत्यु पर भी, उनके बच्चों के लिए विवाह सहायता, उसके लिए भी, साइकिल के लिए, औजार के लिए, उनके प्रशिक्षण के लिए व्यवस्था है, और 60 साल की उम्र हो जाने पर उनके पेंशन के लिए भी। तो इस तरह के बहुत सारे हैं जो BOCW के, तो इनकी जानकारी भी हमारे प्रखंड के श्रम प्रवर्तन पदाधिकारी या जिला स्तर पर जो श्रम अधीक्षक बैठते हैं वहां से उन्हें मिल सकती है।
कभी कोई विशेष कैंप वगैरह भी लगा कर इन मामलों का संपादन?
हम लोग कैंप लगाते हैं, खास तौर पे हम लोगों ने पीछे अभी पंचायत स्तर पे भी ये कैंप लगाए थे। और इसके अलावा हम लोग जो वर्क साइट होते हैं, जैसे किसी बड़ी बिल्डिंग का काम चल रहा हो, कहीं पर कोई भी बड़े प्रोजेक्ट में जहां पर काम चल रहा हो, तो उस प्रोजेक्ट में हम लोग कैंप लगा के और वहां जो मजदूर काम कर रहे होते हैं, अगर वो निबंधित नहीं होते हैं पहले से, तो हम उनके फॉर्म भर के और उसमें इसमें मेन मुख्य तौर पे उनके लिए आधार कार्ड, उनका बैंक खाता और फोटोग्राफ, यही तीन चीज़ों की आवश्यकता पड़ती है और वो काम करते हैं। इसका एक स्व घोषणा प्रमाण पत्र हम ले लेते हैं।
जी। कई बार उनकी शिकायत रहती है कि जो वेजेज आपने तय की, यानी सरकार ने तय की, विभाग उसको चाहता है मिले, वो नहीं देते। उनके जो खासकर जो बिल्डिंग इंडस्ट्री में जो लोग काम करते हैं या जो असंगठित क्षेत्र के हैं, उनके लिए क्या ऐसी कोई व्यवस्था है कि उनके सीधे उन, उनकी जो मेहनत आना है वो सीधे उनके खाते में जाए, अनिवार्य किया गया है बैंक अकाउंट वगैरह?
नहीं, अभी ऐसा तो नहीं है बैंक अकाउंट का, लेकिन हाँ, जब कभी भी न्यूनतम मजदूरी नहीं मिलने की शिकायत आती है तो हमारे पदाधिकारी फिर उसमें कार्रवाई करते हैं।
जी जी, शिकायत आती है।
न्यूनतम मजदूरी के तरह तहत न केवल हमारे पदाधिकारी बल्कि जो अंचल अधिकारी हैं, अनुमंडल पदाधिकारी हैं, वे सभी लोग भी ऑथराइज्ड हैं और वे भी अपने स्तर से सीधे कार्रवाई कर सकते हैं उनको।
दीपक जी, ये तो बात हुई आप किस तरह से लोगों को संरक्षित करते हैं, उनके जो श्रम है उनकी सही मूल्य मिले और काम सही ढंग से करें, उनकी नौकरी सुरक्षित हो। रोजगार बढ़ाने के किस तरह से उपाय करता है आपका ये विभाग?
रोजगार बढ़ाने का जैसे हमने कहा कि हम लोग स्किल डेवलपमेंट की जो योजनाएं चलाते हैं उससे ये सर्व होता है, उद्देश्य हमारा ये है उसका कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग जो स्किल्ड हों तो उन्हें रोजगार के अवसर मिल जाएं। और रोजगार के नए अवसर सृजन करने के लिए हम कोशिश ये करते हैं, क्योंकि बिहार में रोजगार की संभावनाएं सीमित हैं, तो हम बाहर की बड़ी-बड़ी कंपनियों से संपर्क स्थापित करके और उनकी जो विशिष्ट आवश्यकताएं होती है, जिस तरह के लोग उन्हें चाहिए होते हैं, हम कोशिश करते हैं उनका एक अलग से कैंप भी हम यहाँ लगाते हैं।
अच्छा,
किसी खास कंपनी के लिए। अगर मान लीजिए उनकी आवश्यकताएं 200, 300 या 500 लोगों की है तो हम उनके लिए अलग से भी कैंप आयोजित करते हैं ताकि उनको मिल जाए, क्योंकि रोजगार के अवसर हम बिहार में बढ़ा नहीं सकते, वो हमारे विभाग का दायरा नहीं है।
मिले
लेकिन हम ये कोशिश करते हैं कि जो बाहर के रोजगार भी हैं वो अवसर बिहार में रहते हुए लोगों को उपलब्ध हो जाए, उनको जानकारी उनको हो जाए।
अवसर मुहैया मिले।
क्योंकि अब यहाँ का हर आदमी जाके गुड़गांव में या बम्बई में जाकर रोजगार नहीं खोज सकता, इसलिए हम बम्बई के जो नियोक्ता हैं उन्हें बिहार ले आते हैं ताकि वो उनको रोजगार प्रदान कर सके।
कई बार ऐसे केसेस आते हैं, जैसा कि अभी हमारे एक मधुबनी के मित्र ने फ़ोन किया, बाहर में जो लोग काम करते हैं दूसरे राज्यों में, वहाँ अगर उनके साथ कोई दिक्कत आती है तो उसमें बिहार श्रम संसाधन विभाग कोई मदद कर सकता है?
आ, हम लोगों की इस तरह से कोई औपचारिक व्यवस्था तो अभी नहीं है, परंतु हम ये कोशिश करते हैं कि अगर इस तरह की कोई शिकायत हमें मिलती है हमारे मजदूर की किसी तरह के एक्सप्लॉयटेशन की, किसी तरह की घटना दुर्घटना की, तो हम तुरंत वहाँ के श्रम संसाधन विभाग से संपर्क स्थापित करके, वहाँ के स्थानीय प्रशासन से संपर्क स्थापित करके हम उनकी हर तरह की सहायता करने का प्रयास करते हैं।
जी करते हैं जी। एक जो दीपक जी आजकल बात आ रही है कि महिलाएं बहुत आगे बढ़ रही हैं, हर क्षेत्र में उनको कोशिश की जा रही है आगे अवसर देने की, पढ़ भी रही हैं ज़्यादा, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान भी चल रहा है, तो महिलाओं के लिए, लड़कियों के लिए जो काम करना चाहती है उनके लिए श्रम संसाधन विभाग के पास कोई अलग से कोई योजना हो या सिर्फ युवाओं के साथ उनका तालमेल होता है?
आ, ऐसे कोई अलग से योजनाएं नहीं हैं, लेकिन हमारे बहुत सारे जॉब रोल ऐसे हैं जिसमें लड़कियां भी जो है आगे आती है। और ख़ास तौर पे जैसे मैंने आपको बताया कुशल युवा कार्यक्रम के बारे में, तो कुशल युवा कार्यक्रम जो हमारा कार्यक्रम पिछले दो सालों से चल रहा है, इसमें अगर हम देखें तो लड़कियों का पार्टिसिपेशन लगभग 45 प्रतिशत है।
आगे जी जी
45 प्रतिशत लड़कियां इसमें जो है इस कार्यक्रम में सीख रही हैं, तो निश्चित ही तो निश्चित तौर पे उनमें एक ललक है कि हम आगे बढ़ें, किसी तरह का रोजगार में जाएं, तो ये प्रयास वो लोग कर रहे हैं।
लाभ उठा रहे हैं जी जी जी। हमारे एक और दर्शक जुड़े हैं, पहले उनसे उनका सवाल ले लेते हैं, फिर हमारी बातचीत जारी रहेगी। हेलो,
जी सर।
हाँ, कहाँ से बोल रहे हैं, अपना नाम बताएं।
जी बेगूसराय से शुभम मिश्रा बोल रहे हैं।
शुभम जी बेगूसराय से बहुत स्वागत है आपका।
जी।
जी सवाल करें।
जी मेरा सवाल है कि जो श्रम संसाधन विभाग का जो सेंटर है स्किल डेवलपमेंट सेंटर उसके अंदर जो लर्नर फैसिलिटेटर काम कर रहे हैं उनका भविष्य क्या है?
जी जी हम्म जी। अच्छा, बहुत बढ़िया सवाल है। इनका कहना है कि जो लोग ट्रेंड करते हैं लोगों को, जहां पर आप व्यवस्था दे रहे हैं, उनका भविष्य क्या है?
लर्नर फैसिलिटेटर सीधे BSDM नहीं रखते हैं, वे तो वो केंद्र वाले रखते हैं। तो निश्चित तौर पर अगर वो लर्नर फैसिलिटेटर के रूप में अच्छा काम करते हैं तो वो उसी केंद्र पे कंटिन्यू करेंगे। क्योंकि हमारी ये योजना कोई ऐसा नहीं है कि एक साल या दो साल की योजना है, ये योजना आगे भी चलती रहेगी, क्योंकि अभी बहुत बड़ा हमारा टारगेट ग्रुप है जिसको इस योजना में कवर करना है। और दूसरी बात यह है कि लर्नर फैसिलिटेटर के रूप में जो भी काम कर लेते हैं उनका इतना एक्सपीरियंस हो जाता है कि अगर वो चाहें तो किसी दूसरे तरह के रोजगार में भी अगर वो जाना चाहें तो निश्चित तौर पे जो भी लर्नर फैसिलिटेटर हैं उन्हें इस कार्यक्रम की भी जानकारी होती है, कंप्यूटर ट्रेनिंग और इन सब की भी जानकारी होती है। और इसके अलावा जब वो उतने सारे बच्चों को पढ़ाते हैं, कंट्रोल करते हैं, तो उनके अंदर एक कॉन्फिडेंस भी आ जाता है।
जी।
तो लर्नर फैसिलिटेटर अगर कोई अच्छे से काम करते हैं तो निश्चित तौर पे बहुत तरह के ऐसे रोजगार हैं जिसके लिए वो अपने आप को सुटेबल पाते हैं और उनमें वो जा सकते हैं।
जी। अभी अगर दीपक जी बात की जाए तो कितनी प्रकार की स्किल डेवलपमेंट की योजनाएं चल रही हैं जिनमें लोग आ सकते हैं?
एक तो हमने कुशल युवा कार्यक्रम बताया जो कि सामान्य कार्यक्रम है, और इसके अलावा डो, डोमेन स्किलिंग में हमारी करीब 22 सेक्टर में हमारे करीब 150 के करीब इस तरह के जॉब रोल्स हैं अलग अलग, जिन जॉब रोल्स के लिए हम प्रशिक्षण देते हैं, कुछ निजी केंद्र संचालकों के माध्यम से, कुछ अच्छे सरकारी प्रतिष्ठान भी हैं इसमें, जैसे सीपेट सीपेट है जो प्लास्टिक टेक्नोलॉजी में देता है, टूल रूम ट्रेनिंग सेंटर है, नाइलेट है कंप्यूटर ट्रेनिंग के लिए, ये सभी भी उसमें प्रशिक्षण देते हैं। और इसके अलावा प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना का एक कंपोनेंट है जो राज्य सरकार संचालित करती है, उसमें भी विभिन्न तरह के जॉब रोल हैं जिनका लगभग छियासठ तरह के जॉब रोल हैं जिनमें अलग अलग प्रशिक्षण होते हैं। और इसके अलावा हमारी एक और योजना है आरटीडी की, रिक्रूट ट्रेन डिप्लॉय, जिसमें हम कोशिश करते हैं कि बड़ी कंपनियां आए और वो अपने हिसाब से लड़कों को प्रशिक्षण दें और उन्हें अपने यहाँ रोजगार दें।
जी। जी।
उसकी शर्त यही होती है कि वे लड़कों का पहले चयन करती हैं और फिर उन्हें प्रशिक्षित करती हैं और कम से कम 80 प्रतिशत लोगों को रोजगार मुहैया कराना उन्हें उनके लिए आवश्यक है।
जी। हमारे एक और दर्शक जुड़े हैं, पहले उनका सवाल ले लेते हैं। हेलो, हेलो,
जी महोदय नमस्कार, आप दोनों महानुभावों को।
हाँ हाँ नमस्कार, अपना नाम बताएं, कहाँ से बोल रहे हैं?
सर मैं राघवेंद्र तिवारी पूर्वी चंपारण से बोल रहा हूँ, फेनहारा प्रखंड से।
अच्छा हाँ राघवेंद्र जी, बहुत स्वागत है आपका, पूर्वी चंपारण से बोल रहे हैं आप, सवाल करें।
जी महोदय, मैं आयुष्मान मित्र बनना चाहता हूँ, तो यहाँ जो कोऑर्डिनेटर हैं उनके माध्यम से हमें बातचीत हुई, तो उन्होंने बताया कि स्किल डेवलपमेंट स्कीम के तहत यहाँ ट्रेनिंग दी जाती है, तो उसमें जो है आपको तीस से पैंतीस हजार रुपये देने पड़ेंगे।
जी जी आ, जी जरा फिर दोहराए सवाल। जी जी हम्म हम्म
तो महोदय मैं यह जानना चाहता हूँ कि ट्रेनिंग लेने के लिए कितने रुपए देने पड़ेंगे?
किस चीज की ट्रेनिंग लेना चाहते हैं आप?
आयुष्मान मित्र बनने के लिए।
आयुष्मान मित्र बनने के लिए आ, क्या ऐसी कोई व्यवस्था है आयुष्मान मित्र बनने के लिए ट्रेनिंग और उसमें पैंतीस चालीस हजार रुपये? खैर
आ, ये आयुष्मान मित्र की योजना हमारे विभाग की योजना नहीं है।
स्वास्थ्य विभाग जी जी
ऐसी कोई हो सकता है कि स्वास्थ्य विभाग से संबंधित हो। तो राजेंद्र जी, हम आपको ये सलाह देंगे कि आप कहीं भी ऐसे ट्रेनिंग लेने से पहले आप जिलाधिकारी कार्यालय या वहाँ के सिविल सर्जन कार्यालय में जाकर पहले वहाँ पता कर लें, कहीं ऐसा नहीं हो कि कोई आपको गलत रूप से आपसे पैसे ले रहा हो।
जी।
जहाँ तक हमारे विभाग के द्वारा जो भी प्रशिक्षण दिए जाते हैं ये सभी बिल्कुल निःशुल्क हैं, जिसके लिए प्रशिक्षणार्थी को कोई पैसा नहीं देना पड़ता। लेकिन हम उनसे एक हज़ार रुपये का सिक्योरिटी डिपॉजिट लेते हैं ट्रेनिंग शुरू करने से पहले, और अगर वो सक्सेसफुली ट्रेनिंग कंप्लीट कर लेते हैं तो हम ये एक हज़ार रुपया उनको वापस कर देते हैं। लेकिन अगर वो ट्रेनिंग बीच में छोड़ देते हैं या ट्रेनिंग में पास नहीं कर पाते हैं तब हम ये एक हज़ार रुपया उनको वापस नहीं करते। लेकिन हमारे विभाग की किसी भी योजना में कोई शुल्क नहीं लिया जाता है। इसके लिए बेहतर होगा आप स्वास्थ्य विभाग से संपर्क कर लें।
जी आ, लेकिन धन्यवाद करना चाहते हैं, इसी बहाने पता चल गया कि मतलब इस तरह की भी बातें आती हैं।
जी,
दूसरी बात जो दीपक जी ने बताई वो है कि कहीं कोई शुल्क नहीं लगता श्रम संसाधन विभाग की तरफ से इस तरह की जो स्किल डेवलपमेंट की जो भी योजनाएं हैं जिसमें आप खुले तौर पे भाग ले सकते हैं। लेकिन दीपक जी जरा ये बताइए कितने महीनों की या कितने दिनों की ये ये है?
ये निर्भर करता है कि किस तरह की ट्रेनिंग है।
जी।
ये ट्रेनिंग लगभग आमतौर पर स्किल डेवलपमेंट की कोई भी ट्रेनिंग कम से कम 200 घंटे की होती है।
जी।
200 घंटे की ट्रेनिंग आमतौर पर ढाई महीने में ख़त्म होती है।
हम्म
लेकिन कुछ ट्रेनिंग ऐसी भी हैं जो बहुत लंबी है, जो 1500 घंटे की भी हैं। जैसे हेल्थ डिपार्टमेंट की एक ट्रेनिंग है, हेल्थ सेक्टर की एमएलटी की ट्रेनिंग, टेक, लेब टेक, लेब टेक्नीशियन की, तो उस तरह की मेडिकल लैब टेक्नीशियन की, तो उस तरह की योजनाएं हैं जो लगभग साल भर चलती हैं।
जी।
तो ये डिपेंड करता है कि किस चीज़ में आप ट्रेनिंग ले रहे हैं। तो दो महीने से शुरू करके साल भर या पंद्रह महीने की भी ट्रेनिंग होती है हमारे यहाँ।
जी उसके बाद एक प्रमाण पत्र भी उन्हें आप देते होंगे कि
या उनको उसके बाद उनका असेसमेंट होता है और जो असेसमेंट में पास करते हैं उन्हें प्रमाण पत्र दिया जाता है, और जो ट्रेनिंग पार्टनर है उसी की जवाबदेही होती है कि फिर वो ये कोशिश करें कि उनको नौकरी दिलाएं। जितने लोग प्रशिक्षण में पास करते हैं कम से कम उनके 50% लोगों को उनको जो रोजगार दिलाना होता है।
ये स्थानीय लोगों के लिए है या बाहर के भी लोग ट्रेनिंग ले सकते हैं उसमें?
नहीं, ये ट्रेनिंग हमें केवल बिहार के जो डोमिसाइल हैं, यानी जो बिहार के निवासी हैं, उनके लिए हम ट्रेनिंग करते हैं।
उनके लिए नहीं, अगर हम दूसरे जिले के हैं और यहाँ इस जिले में कोई अंतर नहीं पड़ता
हाँ, इससे कोई अंतर नहीं पड़ता। आप किसी भी जिले के निवासी हों, लेकिन आप बिहार राज्य के निवासी अगर हैं तो आप बिहार में कहीं भी ट्रेनिंग ले सकते हैं।
जी। उनके रहने और खाने वगैरह की व्यवस्था भी है विभाग से या फिर वो खुद तय करें
नहीं, वो उनको अपने खुद करनी होती है। कुछ ट्रेनिंग ऐसी होती है जो कि रेसिडेंशियल ट्रेनिंग है, जैसे कि सिपेट वगैरह में कुछ ट्रेनिंग होती है, तो जहाँ पर रेसिडेंशियल ट्रेनिंग जहाँ पे होती है वहाँ पर उनके रहने खाने की व्यवस्था भी विभाग के द्वारा दिया जाता है, उस ट्रेनिंग पार्टनर को, ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट को दिया जाता है और ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट उसकी व्यवस्था करता है।
जी विभाग की तरफ से। है जी वो व्यवस्था करते हैं जी। एक और हमारे दर्शक जुड़े हैं, पहले उनका सवाल ले लेते हैं। हेलो जी, अपना नाम बताएं, कहां से बोल रहे हैं?
जी सर। ये रा, मेरा नाम राकेश कुमार है, रोहतास जिला से।
राकेश कुमार जी, हाँ, रो, रोहतास से बोल रहे हैं जी। बहुत स्वागत है आपका, बताएं।
सर कह रहा हूँ सर कि मैं भवन निर्माण कर्मकार का फॉर्म भरा था दो हज़ार पंद्रह में।
जी। हम्म
आज आज तक मतलब कुछ मतलब उसका ऑर्डर नहीं आया सर और ना फॉर्म भरे थे यहाँ लेबर अफसर के पास तो बोले कि आप एनुअल एनुअल आ चुके।
अच्छा, आवाज स्पष्ट नहीं आ रही है आपने।
अरे मैं इनका प्रश्न समझ गया।
जी
इन्होंने कहा कि जो BOCW जो भवन निर्माण कर्मकार कल्याण बोर्ड है, जिसको मैंने बताया board of construction worker welfare board जो है, उसका इन्होंने फॉर्म भरा था नामांकन के लिए।
जी जी, उसका फॉर्म भरा था इन्होंने,
आप राकेश जी ऐसा करिए, सबसे पहले तो आप श्रम अधीक्षक कार्यालय में जाकर पता कर लीजिए, और अगर आपको वहाँ से जानकारी नहीं मिलती है तो बेहतर ये होगा कि आप नए सिरे से अपना फॉर्म भर के वहाँ पर दे दें, और वो अदरवाइज आपको वहाँ से पता चल जाएगा कि आपने जो पुराना फॉर्म भरा था आपका नामांकन हुआ या नहीं हुआ, आपका रजिस्ट्रेशन। और अगर नहीं पता चल पाता है अगर आपको, तो आप नए सिरे से अपना फॉर्म भर के वहाँ पर दे दें।
भर लें। श्रम अधीक्षक, जिला श्रम अधीक्षक, जिला जिला,
श्रम अधीक्षक जिला स्तर पर बैठते हैं, श्रम अधीक्षक, वो उनके कार्यालय में जाकर।
हाँ, तो मुझे लगता है कि उनसे संपर्क करना चाहिए इनको तुरंत, और नहीं तो फिर दोबारा फॉर्म भर लें।
जी
जी दीपक जी, हम लोग बात कर रहे थे कि जो असंगठित क्षेत्र के लोग हैं उनको और बेहतर लाने के लिए या फिर उनकी जो सुविधाएं हैं उनको बढ़े, इसके लिए विभाग कोई हाल के दिनों में कुछ ऐसी कोई योजना बना रही है कि
जी। नहीं, असंगठित क्षेत्र का जैसे हमने कहा कि एक तो योजनाएं जो हैं, जो हमारा उनको लाभ के लिए दुर्घटना मृत्यु या इस तरह के लाभ के लिए, या कंस्ट्रक्शन वर्कर अगर हों तो उन्हें रोज़ औजार देने के लिए, ट्रेनिंग के लिए। इसके अलावा हम लोग एक और भी ये कोशिश करते हैं, असंगठित क्षेत्र में बहुत बार जो लोग काम करते हैं वे सालों से कोई काम कर रहे होते हैं, लेकिन उनके पास कोई इसका सर्टिफिकेट नहीं होता है।
नहीं होता?
तो उसके लिए हमारी एक योजना है जो हम बहुत जल्दी ही जनवरी फरवरी माह से शुरू करने वाले हैं। इसे RPL कहा जाता है, रिकॉग्निशन ऑफ प्रायर लर्निंग।
जी।
इसका अर्थ यह है कि अगर आप कोई काम कर रहे हो लेकिन आपके पास कोई सर्टिफिकेट नहीं हो, तो हम उसकी एक ब्रिज ट्रेनिंग करा के 60 से 80 घंटे यानी 8 से 10 दिनों की ट्रेनिंग कराकर उनका एक असेसमेंट करा के और उसके बाद हम उन्हें एक प्रमाण पत्र दे देते हैं। उससे ये फ़ायदा होता है कि कम से कम जब वो अगली जगह जाएंगे तो उनके पास एक प्रमाण पत्र होता है उनके अपने हुनर का, जो पहले उनके पास नहीं था।
जी।
तो
दीपक जी, हम जानना चाहेंगे कि भागलपुर के बाद और किस ज़िले में आप या किस अनुमंडल में, प्रमंडल में आप लगा रहे हैं?
भागलपुर के बाद हमारा जैसे अगला कार्यक्रम हमारा पूर्णिया में है, और इस तरह के जो भी कार्यक्रम होते हैं इसकी जानकारी हमारे जो DET directorate of employment and training है उसकी वेबसाइट पर रहता है, लेबर रिसोर्स डिपार्टमेंट की वेबसाइट पर रहता है, और इसके अलावा BSDM की वेबसाइट और हमारे जो फेसबुक पेज हैं उन सभी पे हम लोगों की इनकी जानकारियाँ रहती हैं।
पूर्णिया में। जी जी जी। पूर्णिया रोजगार मेले की तिथि डिसाइड हो गई है या अभी नहीं हुई है?
अभी अभी नहीं तिथि,
यानी लेकिन हर महीने आप करते हैं,
हाँ लगभग हम लोग हर महीने, साल में हम लोग हर जिले में एक बार और हर प्रमंडल में एक बार हम लोग जरूर करते हैं, जरूर लगाते
ज़रूर लगाते हैं। तो ये बहुत अच्छा अवसर है कि जो हमारे उस ज़िले के या हमारे उस प्रमंडल के लोग हैं वो वहाँ पे नज़दीक में आए और जो उनको लगता हो
जी, हम लोग अखबारों के माध्यम से भी प्रचारित करते हैं, उसे सोशल मीडिया के माध्यम से प्रचारित करते हैं ताकि लोगों को जानकारी हो और ज़्यादा से ज़्यादा लोग उसमें आएँ।
उसका लाभ ले सके। तो मुझे लगता है कि हमारे दर्शक जो इस कार्यक्रम से अभी जुड़े हुए हैं, लगातार दीपक जी की बातें सुन रहे हैं और बहुत अच्छी जानकारी उन्हें मिली होगी, क्योंकि जो लोग रोज़गार लेना चाहते हैं, उनको लगता है कि रोज़गार के अवसर हमें नहीं है, कम है, तो उनको इस अवसर का लाभ उठाना चाहिए जहाँ खासकर रोज़गार मेला लगता हो। और ये भी बहुत स्पष्ट है कि रोज़गार मेला का मतलब ये नहीं जो बहुत बड़े, बहुत ज़्यादा पढ़े लिखे लोग हैं, उनके बाद बहुत डिग्रियाँ हैं, वही आ सकते हैं। जैसा कि बता रहे हैं दीपक जी कि श्रम संसाधन विभाग वैसे लोगों के लिए भी लगातार कार्यरत है, योजनाएं लेकर आ रहा है ताकि उनके रहन सहन में, जीवन शैली में बदलाव हो, उनकी आर्थिक स्थिति सुदृढ़ हो और इसका लाभ वो लें। ये ज़रूरी है कि आप थोड़ा सा जागरूक हों और जैसा बता रहे हैं दीपक जी कि आप श्रम संसाधन विभाग की वेबसाइट पे जाके जो ऐप्स है उसको डाउनलोड करके फेसबुक के जरिए, जैसे भी यानी सोशल मीडिया के जरिए आप इसका पूरा अधिकतम लाभ ले सकते हैं। तो दीपक जी बहुत बहुत धन्यवाद आपका। हम अपने सभी दर्शकों की तरफ से आपको धन्यवाद देना चाहते हैं, इतनी महत्वपूर्ण अच्छी जानकारी आपने बहुत विस्तार से दी। और आप सबका भी धन्यवाद करते हैं कि आप सब जो हमारे साथ जुड़े रहते हैं और देखते रहते हैं लगातार DD Bihar. नमस्कार।